ओम, शान्ती, एडवांस पार्टी के प्रती बाबा ने समय समय पर जो जानकारियां दी हैं, मुल्ली के अधार पर या दादी के संदेशों के द्वारा तुन को हम अध्यन कर रहे हैं, आज हमारे सामने हैं, चौद महा विशे, एडवांस पार्टी, नस्टो मोहा, एवर यह किसको रहना हैं, एडवांस पार्टी को रहना हैं, कि हमको रहना हैं, यह आज हम बाबा की मुल्ली में पड़ेंगें, 18 जन्मरी 1986 को बाबा कहते हैं, अच्छा, दीदी नहीं क्या कहा, दीदी रूर यहान बहुत अच्छी कर रही थी, वो कहते हैं कि आपने सभी को बिना सूचना दिये क्यों बुला लिया, छुटी लेकर तियारी हो जाती, आप छुटी देते थे, बाब दादा बच्चों से रूर यहान कर रहे थे, तो अलोकिक तो हैं, अलोकिक संबंद से देशे संसकार से नस्टो मोहा बनने की वीदी, यही ड्रामा में नूंदी हुई है, इसलिए अंत में सब नस्टो मोहा बन अपनी डूटी पर पहुँच गई, चाहे विश्व किशोर का पहले थोड़ा सा मालूम था, यह बात समझ में आ रही है, विश्व किशोर को पहले मालूम था, कि मैं मेरी जो अर्जी है, वो एड्वांस पार्टी के सब्ट हो गई है, मैं एड्वांस पार्टी में जा रहा हूँ, परंतु, बाद में क्या हुआ? वो भी भूल गए पहले थोड़ा सा मालूम था लेकिन जिस समय जाने का समय रहा वो समय वे भी भूल गया था ये भी डामा में मो नस्टो में नस्टो मोहा बनने की विधी नूंदी हुई है जो रिपीट हो रही है क्योंकि कुछ अपनी महनत और कुछ बाप ड्रामा अनुसार करम बंधन मुक्त बनाने में सयोग भी देता है लाइन समझ में आईए एक मुरली में मुझे याद आ रहा है बाबा ने कहा जो एड़ांस पार्टी की आत्माई होती है वो तीन तरीके से उसका पतित गर्भ पवित्र होता है एक उसकी अपनी तपस्या से योग तपस्या से तुसरा आप उस आत्मा के निमित जो योग लगाते हो तीसरा मैं परमात्माने का मैं सही योग देता हूँ कुछ भी ड्राम सही योग देते हैं इसमें अंटर क्या है बाबा सही योग देते हैं का भी इसमें योग देता हूँ जैश्भ बाबा भी क्या सही योग देते हैं यह समझ में नहीं आया परन्तु बीशिव बाबा, योग का सा का सही योग दे त Dude वस आत्मा को क्यो दे सब को देंगे तो बाबा भक्ती की तरीके से कहा या किस तरीके से कहा बाबा ने ज्ञान का गाइडलाइन का मार्ग दर्शन का सयोग देते हैं कुछ बाब ड्रामा नुसार करम बंदर मुक्त बनने में कोई कि बाबा ने आकर के सब को ज्यान देने का तो सयोग दिया है न तो बस यही सयोग बाबा देंगे रास्ता दिखाने का जो बहुत काल के सयोगी बच्चे रहे हैं एक बाब दूसरा न कोई इस में सब्जेक्ट में भी पास रहे हैं ऐसे एक बाब अनभो करने वालों को बाब विशेश एक ऐसे समय सयोग जरूर देता है कई सोचते हैं कि क्या ये सब कर्मातीत हो गए ये कर्मातीत सित्ती है लेकिन ऐसा आदी से सयोगी बच्चों को एक्स्ट्र सयोग मिलता है इसलिए कुछ अपनी मेहनत कम भी दिखाई देती है लेकिन बाब की मदद उस समय अंत में एक्स्ट्रा मार्स दे पास विद ऑनर वना ही देती है अब यहां ऐसे लगता है जिसे बाबा एक्स्ट्रा मार्स देते हैं कृपा अंक देते हैं ग्रेस मार्स देते हैं ऐसा लगता है यानर बना ही देती है वे गुप्त होता है इसलिए क्वेस्चन उठते हैं क्या हुआ क्या ऐसा हुआ लेकिन ये सयोग का रिटर्न है जैसे कहावत है न, आई वेल में काम आता है तो जो दिल से सयोगी रहे उन्हों को ऐसे समय पर एक्स्ट्रा मार्च रिटर्न के रूप में प्राप्थ होते हैं जो यग्य में सयोगी रहे उनको बाबा कहते एक्स्ट्रा मार्च रिटर्न के रूप में प्राप्थ होते हैं समझा इस रहसे को इसलिए नस्ट्व मोहा की विधी से एक्स्ट्रा मार्च की गिफ्ट से सफ़ता को प्राप्थ कर लिया तो यही विशेश रूरुहान चली आदी प्रत्रों के संग्ठन में वो कैसे मिस होगी इसलिए वे भी इमर्ज थी अच्छा गेर एडवांस पार्टी की बातें आप क्या करेंगे एडवांस पार्टी अपना काम कर रही है आप एडवांस कोर्स भरो पाई बेनों में एडवांस कोर्स भरो जिससे परिवर्तन करने के कारिय का कोर्स समाप्त हो जाए सिस्टी के विनाश की बात अलग है अपने को एवर रेडी रखना अलग बात है इसलिए ये उससे नहीं मिलाना भिन भिन आत्माओं का भिन भिन पार्ट है इसलिए ये नहीं सोचो की मेरा एडवांस पार्ट में तो नहीं है मेरा एडवांस पार्टी में तो नहीं है या मेरा तो विनाश के बाद भी पार्ट है कई आत्माओं का है लेकिन मैं एवर रेडी रहू नहीं तो अलबेले पन का आंश प्रगत हो जाएगा इसलिए क्या रहो एवर रेडी रहो ये दो बाते दोनों को रहनी है चाहे वो एडवांस पार्टी की आत्माओं हैं चाहे हम हमें भी नस्तो मोहा स्मृति लब्दा और समे रहना है अच्छा ओम शांती और विस्तार से जनने के लिए रुजा पिता ब्रमा कुमारी ईश्वरिय विश्व विद्या लेके किसी भी सेवा केंदर पर संपर्क करें और यदी कोई प्रेशन है तो 92-131-06-986 पर के वल्ग टेलिग्राम करें 965069-2270 पर के वल्ग वर्टव करें ओन नहीं ओम शांती